आज हम बनाएंगे Instant Dosa. तो इसके लिए आपको दाल चावल भिगोने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ 10 से 15 मिनट में dosa बनकर तैयार हो जाता है। इसके साथ मैं दो तरीके की चटनी बनाने वाली हूँ। ये दोनों ही चटनी डोसे के साथ खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए दोस्तों बना लेते हैं। इससे पहले hello everyone, Tripti home kitchen में आपका स्वागत है। Dosa बनाने के लिए सबसे पहले हमें सूजी चाहिए। तो ये मैंने 1 कप सूजी ली है और इसे मैं मिक्सी के जार में डाल दे रही हूँ। इसे हमें बहुत अच्छे से पीस लेना है क्योंकि हमें इसके लिए बिल्कुल फाइन वाली सूजी चाहिए। तो मैंने इसे अच्छे से पीस लिया, आप देख सकते हैं इसका मैंने बिल्कुल पाउडर बना लिया है। और अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सिंग बोल लेंगे। तो इसके अंदर मैं पूरी पिसी हुई सूजी डाल दे रही हूँ। साथ में डालेंगे इसके अंदर चावल का आटा। तो मैं 2 चम्मच चावल का आटा डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो चावल को धो करके सुखा करके पीस लीजिए, इससे आप चावल का आटा बना सकते हैं। साथ में मैंने 2 चम्मच गेहूं का आटा डाला है। और अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर आधा छोटा चम्मच पिसी हुई चीनी, साथ में आधा छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ। और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। पिसी हुई चीनी डालने से डोसे का कलर अच्छा आता है, साथ में टेस्ट भी अच्छा आता है। अगर आप नहीं डालना चाहते तो इसे स्किप कर सकते हैं। और अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर गरम तेल। तो हमें बिल्कुल गरम तेल डालना है इसके अंदर। तो मैंने 2 चम्मच इसके अंदर गरम तेल डाला है और गरम तेल डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है और अब मैं इसके अंदर दही डाल रही हूँ। तो दही हमें इसके अंदर 1 कप डालना है। दही जब भी आप इसके लिए तो फ्रेश दही लीजिएगा, खट्टा दही मत लीजिएगा। और अब हम दही को भी इसके साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हमें बहुत अच्छे से इसे फेंट लेना है। आप चाहें तो चम्मच से भी फेंट सकते हैं, मैं इसे विस्कर से फेंट ले रही हूँ। इसके अंदर गुठलियाँ या फिर लम्स नहीं रहने चाहिए, हमें इसका बिल्कुल स्मूथ बैटर बना करके तैयार करना है। तो मैंने दही डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। इसमें लम्स अब बिल्कुल भी नहीं है। तो मैं इस वक्त इसके अंदर पानी डाल रही हूँ। तो इसके अंदर टोटल हम 1 कप पानी डालेंगे। तो मैंने दही वाले एक कप में 1 कप पानी डाल करके डाला है। तो पानी भी हमें एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। पहले थोड़ा सा पानी डाल करके अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें जो भी लम्स हो वो निकल जाए। तो मैंने इसे अच्छे से फेंट लिया और बाकी बचा हुआ पानी भी मैं इसके अंदर डाल दे रही हूँ। इसका जो बैटर बनेगा वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा या बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनेगा, मीडियम कंसिस्टेंसी का हमें बैटर बना करके तैयार करना है। जैसे कि डोसे का बैटर होता है बिल्कुल वैसा ही बैटर इसका भी बनेगा। तो मैंने इसे अच्छे से फेंट लिया है, बिल्कुल स्मूथ बैटर बन करके तैयार हुआ है। अभी मैं इसे ढक करके 10 मिनट के लिए रख देती हूँ ताकि सूजी फूल जाए। और इधर हम चटनी बना लेते हैं। इसके लिए पैन में मैंने 1 चम्मच तेल डाला है। साथ में मैं इसके अंदर 3 हरी मिर्च डाल रही हूँ। हरी मिर्च को मैंने बीच में से काट के डाला है। साथ में मैंने 4 सूखी लाल मिर्च डाली है। इनको हमें हल्का सा 1 से 2 मिनट के लिए फ्राई कर लेना है।
तो मैंने हरी मिर्च और सूखी लाल मिर्च को फ्राई कर लिया है और अब मैं इसे एक मिक्सी के जार में निकाल ले रही हूँ। और अब हम इसी तेल के अंदर डाल देंगे मूंगफली। तो मैंने इसके अंदर आधा कप मूंगफली डाली है और मूंगफली को भी हमें अच्छे से भून लेना है। हम तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए और जब तक ये चटकने ना लगे। तो अब जो मूंगफली है इसको भूनते हुए मुझे तीन से चार मिनट हो चुके हैं, इसका कलर भी चेंज हो गया है और मूंगफली भी चटकने लगी है। तो अब मैं इसे भी मिक्सी के जार में निकाल ले रही हूँ। तो जिसमें हमने हरी मिर्च और लाल मिर्च को निकाला था उसी के अंदर मैंने मूंगफली को भी डाल दिया है और पैन में मैंने वापस से बिल्कुल थोड़ा सा तेल डाला है और मैंने साथ में आधा छोटा चम्मच जीरा डाला है और एक बड़े साइज़ के टमाटर को रफली चॉप करके डाल दिया है। टमाटरों को हमें तब तक पकाना है जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाए। और लास्ट में मैंने थोड़ा सा इमली डाला है। इमली हमें बिल्कुल थोड़ी सी ही डालनी है और इमली डालने के बाद भी मैंने टमाटर के साथ एक मिनट के लिए पका लिया है। तो अब हम इन सॉफ्ट किए हुए टमाटरों को, जिसमें हमने मूंगफली, हरी मिर्च, लाल मिर्च डाली थी, उसी मिक्सी के जार में इन टमाटरों को भी डाल देंगे। और अब मैं इसके अंदर नमक डाल रही हूँ। नमक हमें स्वाद अनुसार डालना है। साथ में मैं इसके अंदर पानी डाल रही हूँ। तो मैं इसके अंदर अभी आधा कप पानी डाल रही हूँ। जब पीसते वक्त और ज़रूरत लगेगी तो मैं और पानी डाल करके इसे पीस लूँगी। तो मैंने पीसते वक्त इसके अंदर थोड़ा पानी और डाला था और चटनी को हमें बिल्कुल स्मूथ पीस कर तैयार करना है। तो मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है और इसे अब मैं एक बोल के अंदर निकाल ले रही हूँ। साथ में मिक्सी के जार में मैंने थोड़ा सा पानी डाल करके इसके अंदर डाल दिया है और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अभी हम इस चटनी को एक बार साइड में रखते हैं, तब तक हम दूसरी चटनी बना करके तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने वापस से पैन लिया है। पैन के अंदर मैंने एक चम्मच तेल डाला है। तेल को गर्म होने देंगे। तेल इस समय गर्म हो चुका है तो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ हरी मिर्च। तो मैंने सात हरी मिर्च को बीच में से काट करके डाला है। हरी मिर्च को हल्का सा फ्राई होने देंगे। तो हरी मिर्च इस समय हल्की फ्राई हो चुकी है। तो इस वक्त मैं इसके अंदर डाल रही हूँ आधा कप भुनी हुई चना दाल। भुनी हुई चना दाल को भी हमें तेल और मिर्च के साथ हल्का सा फ्राई करना है। इससे चटनी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो लगभग एक से दो मिनट के लिए हमें इसे भुनना है। उससे पहले मैंने थोड़ा सा इसके अंदर जीरा डाल दिया, लगभग आधा चम्मच जीरा इसके अंदर डाला है और जीरे के साथ इसे हम लगभग एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। तो चना दाल इस समय भुन चुकी है तो मैं इसके अंदर नारियल डाल रही हूँ। तो नारियल को भी मैंने छील करके काट लिया है और आधा कप नारियल इसके अंदर डाला है। साथ में बिल्कुल थोड़ी सी इमली डाली है और इसको अब हम एक मिनट के लिए चला लेंगे। तो नारियल और इमली डालने के बाद मैंने इसे चना दाल और हरी मिर्च के साथ एक मिनट के लिए चला लिया है। सभी चीज़ें अच्छे से भुन चुकी है। तो गैस को मैं बंद कर दे रही हूँ और इसे अब हम डाल देंगे एक मिक्सी के जार में। तो मैंने सभी चीज़ों को एक मिक्सी के जार में डाल दिया है। और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ धनिया की पत्ती। इससे चटनी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मैंने बिल्कुल एक मुट्ठी धनिया की पत्ती डाली है, साथ में स्वाद अनुसार नमक डाला है। और अब मैं इसमें आधा कप पानी डाल रही हूँ। पीसते वक्त ज़रूरत लगेगी तो मैं थोड़ा पानी इसके अंदर और डालूँगी, लेकिन हमें बिल्कुल इसको स्मूथ पीसना है। तो मैंने इसे पीस लिया है। पीसने के बाद मैं इसे भी एक बोल के अंदर निकाल ले रही हूँ। और मिक्सी के जार में मैंने थोड़ा सा पानी डाल करके इसके अंदर डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम इसके ऊपर तड़का डालेंगे। तो जो हमने पहले चटनी बनाई थी और अब जो ये वाली चटनी बनाई है, दोनों पे हमें तड़का डालना है। तड़का डालने के लिए मैंने ये पैन लिया है। पैन में मैं डाल रही हूँ तेल। तो हमें लगभग दो बड़े चम्मच जितना तेल इसके अंदर डालना है। तेल गर्म हो चुका है तो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच राई, साथ में कुछ कड़ी पत्ते डाल देंगे। साथ में तीन सूखी लाल मिर्च को मैंने तोड़कर डाला है। अब हम इसे हल्का सा फ्राई करेंगे तो सभी चीज़ें तड़कने लगी है। तो तड़का हमारा तैयार है। इस समय अब हम तड़के को चटनी के ऊपर डालेंगे। तो हमें इसमें से ही आधा आधा तड़का दोनों चटनी के ऊपर डालना है। तो मैंने दोनों चटनी के ऊपर तड़का डाल दिया है और अब मैं तड़के को चटनी के साथ मिक्स कर ले रही हूँ। तो हमारी दोनों तरीके की चटनियाँ बन कर के तैयार है। फ्रेंड्स, ये जो दोनों चटनी है सिर्फ डोसे के साथ ही नहीं, इडली के साथ और वड़े के साथ भी खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए दोनों तरीके की चटनी तो बनकर तैयार हो गई है। इधर बैटर को रखे हुए भी 10 मिनट हो चुके हैं, सूजी अच्छे से फूल चुकी है। तो एक बार हम वापस से इसे अच्छे से फेंट लेंगे। तो मैंने इसे अच्छे से फेंट लिया। मैं एक बार आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा दे रही हूँ। तो आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ खाने वाला सोडा। तो मैंने वन फोर टीस्पून खाने वाला सोडा यानी कि Baking soda डाला है, बेकिंग पाउडर नहीं डाला है। और Baking soda डालने के बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और हल्के हाथों से मिक्स करना है। Baking soda जब भी आप डालते हैं तो इस बात का ध्यान रखें, जब आपको डोसा बनाना है तो जस्ट उससे पहले ही आपको Baking soda डालना है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो चलिए अब हम डोसा बना लेते हैं। इसके लिए मैंने ये नॉन स्टिक तवा लिया है। आप चाहें तो इस डोसे को कास्ट आयरन के तवे पर भी बना सकते हैं। और इस तवे को मैंने पहले लो फ्लेम पर गरम कर लिया। तवा इस वक्त गरम है। गरम तवे पर मैं बिल्कुल थोड़ा सा तेल डाल दे रही हूँ और तेल को अच्छे से इस तरीके से फैला लेंगे। और उसके बाद हमें तवे को वापस से ठंडा करना है, तो इसके लिए मैं इसके ऊपर पानी के छींटे दे दे रही हूँ। फिर पानी को अच्छे से एक कपड़े से पोंछ लेंगे। और अब हमारा तवा बिल्कुल तैयार है डोसा बनाने के लिए। तो मैं इसके ऊपर बैटर डाल दे रही हूँ। तो मैं इसके ऊपर दो चम्मच बैटर भर के डाल रही हूँ। वैसे आपका जितना बड़ा तवा हो उसके हिसाब से ही आपको बैटर डालना है। फिर बीच में से इसे फैलाते हुए किनारों की तरफ ले जाना है, बिल्कुल हल्के हाथ से ही फैलाएंगे। और इस वाले बैटर को तवे पर फैलाने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती है, बहुत आसानी से ये फैल जाता है। और अब मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम किया हुआ है। मीडियम फ्लेम पर इसे सिकने देंगे।
अब आप देखिए ऊपर वाली लेयर अच्छे से सूख गई है तो मैं इसके ऊपर तेल लगा दे रही हूँ। आप तेल की जगह घी या फिर बटर भी लगा सकते हैं। और तेल लगाने के बाद अब हम इसे गोल्डन ब्राउन कलर आने तक सिकने देंगे। तो आप देख सकते हैं इसका गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है, यानी कि हमारा ये वाला डोसा बन करके तैयार है। तो पहले इसको किनारों से निकालेंगे और फिर इसे इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। तो हमारा ये वाला डोसा बन करके तैयार है। मैं आपको एक और डोसा बना करके दिखाती हूँ। तो जैसे पहले हमने तवे को ठंडा किया था पानी डाल करके, वैसे ही हमें इसे ठंडा कर लेना है। उसके बाद इसके ऊपर बैटर डालना है और बैटर को हल्के हाथ से फैलाएंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और ऊपर वाली लेयर को सूख जाने देंगे। जब ऊपर वाली लेयर सूख जाएगी तो इसके ऊपर घी या तेल लगा देंगे और इसे गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। तो ये वाला फ्रेंड्स डोसा बनकर तैयार है। और इसी तरीके से हमें सभी डोसों को सेक लेना है। अगर आपने कभी डोसा नहीं बनाया और आप पहली बार ये वाला डोसा बनाना चाहते हैं तो पहली बार में ये डोसा बिल्कुल परफेक्ट बनने वाला है। बस आपको इन सब बातों का ध्यान रखना है। इस डोसे को बनाना बहुत आसान है। मैं हमेशा घर पर ये डोसा बनाती रहती हूँ, मेरे घर पर सभी को ये बहुत पसंद आता है। और इसके लिए आपको पहले से सोचने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, जब आपको मन है तब आप इस डोसे को बना करके तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप एक बार घर पे ट्राई करिएगा और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।